नमस्कार दोस्तों देखिए आज मैं कुसावली गां में हूँ और विनोध भाई के पास माया हूँ भाईयों इनका आज आपको देशी गोवन्स दिखाऊंगा और ये देशी गोवन्स के परती बहुत ही बढ़िया हमारे इधर के छेतर के किसान है जिसके पास में इतना देशी गोववन्स के बारे महूर बताऊ जी है भी घृँ जैट्स है वाला है आपको पास में सभांट गोवरों पेसाब जो है लेजी परमी कंपोष्ट यार करने में जीवर्टमरी तैयार करने में करते हैं अच्छा यह जाए परिवार चला अच्छा एक घाय का परिवार देखे भाई हो दो आगा इदर आप इनका देशी गोवंस देखे बिल्कुल कितना अच्छा गोवंस इंदो ने अपना तैयार कर रखा है एक ही का परिवार बता रहे है देख सकते हैं आप कि देखे भाई हो कि तो साइवाल यहां तो मारे पास में तैना हाँ बिल्कुल सही बात है अपना गोवंस तैयार कर रखा यह देखे भाई हो यह इनकी एक लाइन में बहांस बंदरी सारी और एक साइडम है और तो इनका जो आप जो कि गोमुत्र लेने के लिए क्या कर खावन है वैसा निकोई इंजाम कर वा रखा हाँ जी ऐसी कुछी जंग है मने देखा ना पक्के सेड़ बंवा रखे हाँ लेकिन वह आदर पढ़ ली नहीं है अच्छा एक समय निश्ची था इनका हाँ हाँ अच्छा यह आदर डाल रखे अपना सुबह के टाइम तो एक पर करते होंगे हाँ वह रह गया देखे वायो गोम उत्र लेने का इनका तरीका बिल्कुत सिंपल है इस तरीक से इनका गोम उतर ले लेते हैं ऐसी आदर डाल रखे इन अपने परसों के लिए और देखे कितना शांदार देशी तो यह त्यार कर रहे हैं आप इसके लिए यह बुल भी अप प्राकर्तिक चलेगा सब कुछ यह हम पढ़ते हमें हाँ विल्कुल विल्कुल नहीं से तो अपना सीड के लिए प्रहिना मिलती है कि अपने देशी गोवन्स को बचाओ और एक का गाएं देशी सभी अपने घरों में लाओ कि देशी गाएं के बहुत फाइद है तो ऑक्सिजन भी इनके तो गोवर में 40 परसेंट तो ऑक्सिजन है बिल्कुल 24 गंटे ऑक्सिजन जोड़ है और दूद तो अम रथ है इनका जी जी देखे भाई हो अगर इनका देशी कोमंस अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करन चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को सेर करना नमस्कार